नमस्कार आप देख रहे हैं चत्तिसगर्ड विजन टीवी मैं हूँ आपके साथ निहा सरकारी सिस्टम से बेबास और ठकी हारी गीता ने ग्लास को ही अपना पंजा बना लिया और उस पर ही चलने को मजबूर है देखे ये स्पेसल पूर्ट गरिया बंद की 11 साल की गीता बचपन से दिव्यांग है और गीता के दोनों पैरो के पंजे बचपन से नहीं है गरीब और लाचार पिता के पास इतनी पैसे नहीं है कि वो गीता के पैरो में पंजा लगवाए गीता के माता पिता पैरो की पंजा बनाने की सरकार से कई दफा गुहार लगाए लेकिन जब कोई उनकी फर्याद नहीं सुना तो गीता ने खुद है इसका इलाज ठूण निकाला और अपते पैरो में ग्लास को पंजा बना कर चलनी लगी यहां 11 साल की गीता सिस्टम से हार कर ग्लास को अपना पंजा बना कर चलनी को मजबूर है कुछ दिनों बाद सरकार को जब इसकी भनक लगी तो आनन फानन में गीता को ट्राइसाइकल देकर अपना पल्ला जाड़ लिया लेकिन उसके पैरो का पंजा अभी तक नहीं बनाया ग चलते गीता आज भी ग्लास को अपना पंजा बना कर घर का सारा काम इनी पैरो से करती है जाड़ू लगाना पोछा लगाना बरतंदोने समेथ घर के सारे काम करती है फिलहाल गीता बैटरी चले ट्राइसाइकल चाहती है ताकि वहां असानी से पढ़ लिख सके गीता का सपन गीता के पिता देवी राम गोड ने बताया कि सरकार से गीता के पैरो में पंजा लगाने और इलक्ट्रोनिक ट्राइस साइकल के लिए कई बार बोले लेकिन किसी नहीं सुना योजनाय हो और जरूरत मंदू को उसका लाब ना मिले तो योजनाओं पर सवाल उठाना लाजमी है क्योंकि किसी भी योजना का सफलता का पैमाना उस सिल्ला वांतित होने वाले हित गराहियों की संख्या से लगाया जाता है सरकार और उनके नुमाइंदे यदी अपनी योजनाओं के सफल होने का दावा करते हैं तो उनको गी बात हमेसा याद रखनी पड़ेगी कि जब तक गीता जैसे जरूरत मंदों तक उनकी योजना का लाब नहीं पहुंचता तब तक उनकी योजनाओं की सफलता सवालों की खेरे में खड़ी नजर आएगी पूरो में ट्राइसिकल किया गया था उसका मुझा जानकारी अशा मिला तो पूरो में पंजाब नामी के लिए नाफ अब रहुआ हुआ तक तक उनकी नियुक्ता प्रूजन चर्वटर आएगा जाएगा जया भfarक तांकी।